जय हिंद। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, जहां होंगे मस्त होंगे। दोस्तों ये जो वीडियो होगा आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जिनका भी आने वाले एग्जाम में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, जैसे कि रिसेंटली एग्जाम में अभी SSC GD का मेडिकल और डॉक्यूमेंटेशन है, उसके उससे रिलेटेड रिगार्डिंग ये वीडियो होने वाला है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपका जाति, आवासीय या फिर आय प्रमाण पत्र आपको कहाँ से बनवाना है, प्रोसेस क्या होता है, कहाँ से साइन कराना होता है और कितना खर्च आता है, ये सारा कुछ आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक बिना स्किप किए हुए देखिएगा। दोस्तों देखिए, हम अभी रिसेंट में हम कुछ डॉक्यूमेंट्स बनवा के लाए हैं जो कि यहाँ पे है। आपको हम इसके बारे में बताते हैं क्या क्या हम डॉक्यूमेंट्स बनवाए हैं और हमें क्या क्या ज़रूरत पड़ा और कहाँ से हम बनवाए हैं और कितना खर्चा आया, सारा कुछ आपको हम बताने वाले हैं। तो देखिए, चाहे आप जाति आवासीय कुछ भी बना रहे हैं, देखिए हम अभी आवासीय बनाए हैं तो आवासीय के बारे में बता रहे हैं और बिल्कुल सेम प्रोसेस यही होता है। थोड़ा सा खर्च इसमें थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाएगा, जो भी जाति के अलावा आवासीय बनवाएंगे, आवासीय के अलावा जाति भी बनवाएंगे तो उनका खर्च ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि हम जनरल से आते हैं तो हमको सिर्फ आवासीय लगता है, तो इसलिए हम आवासीय बनवाए हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या है, हम खा, खास करके झारखंड स्टेट की बात करेंगे और ऑनलाइन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। तो जहाँ भी ऑनलाइन प्रोसेस होता है वहाँ पर ये सेम प्रोसेस होता है, इसको आप देख लीजिएगा। तो देखिए सबसे पहले ये आ, मेरा जो बना हुआ है ये सर्कल ऑफिसर ऑफिसर से बना हुआ है। आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो इसका पीडीएफ हम प्रोवाइड करा देंगे telegram group में, नीचे telegram group आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। हम आपको यहाँ पे वो प्रोवाइड करवा देंगे इसका फोटोकॉपी या फिर स्क्रीनशॉट आपको हम प्रोवाइड करा देंगे। तो ये जो मेरा आवासीय है आप अगर देखेंगे तो ये यहाँ पे सर्कल ऑफिसर यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि सीओ लेवल का मेरा ये आवासीय बना हुआ है। और इसी तरह से आपका अगर जाति बनवाते हैं या फिर आय बनवाते हैं तो ये भी आप लोगों का सीओ लेवल का एक बार में बनेगा। उसके बाद फिर आप लोगों को क्या करना है, जब ये बन के आ जाएगा, इसमें लगभग टाइम आप लोगों को पंद्रह दस से पंद्रह दिन का समय लगता है यदि आप अपने खुद से बनवाते हैं, किसी दलाल से नहीं बनवाते हैं तो ये आप डायरेक्टली ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई कर अप्लाई करने के बाद अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। जो आ, क्या एक वेबसाइट है जहार सेवा ऐसे करके है कुछ, वो हम आपको नीचे दे देंगे अभी, जो नीचे लिख रहा होगा वेबसाइट का नाम। और उसके बाद फिर आप लोगों को अप्लाई करने के बाद आपको सीओ वहाँ पे स्टेटस में चेक करना है कि अगर सीओ के पास पहुँच जाता है तो वहाँ खुद से जाके आपको बोलना होगा, एप्लीकेशन नंबर जो रेफरेंस नंबर होता है उससे आप बताइएगा, उनमें बोलिएगा सर थोड़ा जल्दी से कर दिए, तो दस दिन के अंदर आप लोगों का बन के आ जाएगा। उसके बाद बन के आ जाने के बाद ये सारा प्रोसेस सेम है, जाति, आवासीय और आय तीनों के लिए बता रहे हैं, ठीक है। और इसमें खर्च कितना आया था, तो मेरा इसमें खर्च जो है वो सौ रुपये आया था, क्योंकि हम साइबर से अप्लाई किए थे तो इसमें तीस से पैंतीस रुपये इसको अप्लाई करने का लगा था, चार्ज लगा था और साइबर चार्ज कुछ खर्च हुआ था, तो सौ रुपये हमसे लिया था। अगर खुद से आप अप्लाई करते हैं तो आपको पैसा जो कटेगा वो तीस से पैंतीस रुपये या चालीस रुपये मैक्सिमम कटने वाला है।
फिर आप लोगों को फिर ये फिर आपको जब ये जब ये आप लोगों का सीओ लेवल का बन के आ जाएगा, क्योंकि सीओ लेवल का आपको नहीं मांगा जाता है, आपको SDO LEVEL का कम से कम मांगा जाएगा, जो कि सब डिविजनल ऑफिसर हो, जो कि होता है। तो वहाँ के अप्लाई आपको फिर से करना होगा। ये आने के बाद आपको इसका फोटो कॉपी देना होगा, फिर आपको एक अप्लाई फिर से नया अप्लाई करना होगा वहाँ पे वहाँ पे जाके आपको फिर ये आपको रिसीविंग मिलेगा। इसमें भी देखेंगे तो तीस रुपये यहाँ पे एमआरपी ये लिखा हुआ रुपीज़, यानी कि तीस रुपये कटेगा आपको एसडीओ में अप्लाई करने के लिए। जब इसे आप अप्लाई कर दीजिएगा, हाँ, और जो जाति के लिए अप्लाई करेंगे तो उसका तीस रुपये और एक्स्ट्रा हो जाएगा, मतलब कि जो भी मेरा खर्च हो रहा है उससे आप डबल कर लीजिएगा जाति बनवा रहे हैं तो। तो तीस दिनों का साठ रुपये आपका पेमेंट कटेगा और जो भी साइबर चार्ज आपका लगता है वो आप दीजिएगा, या फिर घर से अप्लाई करते हैं तो बिल्कुल फ्री में आपका होगा। तो यहाँ से अप्लाई कर दीजिएगा। अप्लाई करने के बाद जब आप लोग का जो एसडीओ ऑफिस होता है वहाँ पे आप चेक कीजिए, स्टेटस चेक कीजिए। स्टेटस कैसे चेक करना वो भी हम आपको एक स्क्रीनशॉट लगा देंगे कि मेरा स्टेटस किस तरह से था, तो लास्ट में आपको दिख जाएगा, आपको सारा कुछ दिख जाएगा, उसे आप देख लीजिएगा। या फिर हम उसमें telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा, हम हर एक चीज़ का स्क्रीनशॉट आपको हम प्रोवाइड करवा देंगे। तो वहाँ पे आप सब डिवीजन ऑफिसर के पास आप जब अप्लाई कर दीजिएगा तो वहाँ पे जाने के बाद जब सब एसडीओ के पास पहुँचेगा तो आप वहाँ पे आपको जाके खुद जो रिसीविंग ये मिल, ये वाला मुझे रिसीविंग मिला है इसको आपको लेकर जाना होगा और उन्हें बताइएगा कि हमें बहुत जल्दी चाहिए, तो आप बनवा लीजिएगा। तो दस दिन, दस से बारह दिन आपको समय लगेगा। अगर आप छोड़ देंगे तो आपको महीनों लग सकता है। अगर खुद से एफर्ट डालिएगा तो दस दिन के अंदर आप बनवा लीजिएगा। यानी दोनों पेपर आप जो है पंद्रह दिन, बीस से पच्चीस दिन के अंदर आप लोग दोनों पेपर आप इसको बनवा सकते हैं। तो मेरा अभी पंद्रह दिन हो गया है, दस दिन हो, दस बारह दिन हो गया है जो कि उसको बनवा लिए हैं और अप्लाई भी कर दिए हैं। तो ये है प्रोसेस जाति आवासीय बनवाने का, और खर्च के बारे में भी बता दिए और कहाँ से बनेगा ये भी हम आप लोगों को बता दिए। हाँ, और ये आप लोग कुछ कुछ लोग बोलेंगे कि डीसी लेवल का है मेरा तो चलेगा कि नहीं, बिल्कुल डीसी लेवल का भी चल जाएगा आप लोगों का। डीसी तो एसडीओ से भी ऊपर होता है, तो डीसी लेवल का भी आप लोगों का चल जाएगा, ठीक है। बाकी एसडीओ कम मिनिमम आपके पास एसडीओ का डॉक्यूमेंट्स कम से कम ये होना चाहिए। तो ये था इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा और आगे आने वाले जो भी आपका डॉक्यूमेंटेशन है सेंट्रल लेवल का अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो उस समय आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी होगा। हाँ, और ये लोग कुछ कुछ लोग बोलते हैं कि किस तरह का फॉर्मेट होता है। फॉर्मेट देखिए यही होता है, कोई फॉर्मेट ऑनलाइन में कोई फॉर्मेट नहीं होता। ऑफलाइन में, ऑफलाइन अगर आप बनवा रहे हैं तो आपको ऑफलाइन में वो फॉर्मेट देखने को मिलेगा, तो वो फॉर्मेट आप बनवाइएगा। और ऑनलाइन बना रहे हैं तो ऑनलाइन में किसी तरह कोई फॉर्मेट नहीं होता है। तो ये था छोटा सा इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट था। आप इस वीडियो को अगर चाहें तो अपने दोस्तों को दोस्तों को शेयर कर सकते हैं और उनको भी ये बताइएगा। ये बहुत अच्छे डिटेल में हम आप लोगों को बताएं, क्योंकि खुद का एक्सपीरियंस है, खुद बनवा के आ रहे हैं अभी हम, तो इसलिए हम ताज़ा ताज़ा है तो आपको अच्छे से अच्छे तरीके से हम डील और बता सकते हैं। बाकी आप सभी की मर्ज़ी है, आप वीडियो को पसंद आया है तो वीडियो को जरूर से एक लाइक कर दीजिए। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं हम लोग किसी अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।